दोस्तों, अगर आप मध्य प्रदेश के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उच्च माध्यमिक शिक्षक वर्ग एक, माध्यमिक शिक्षक वर्ग दो के लिए, एसआई के लिए, जल प्रहरी के लिए, कांस्टेबल के लिए, किन्हीं भी पदों के लिए आप अप्लाई कर रहे हों या अप्लाई कर दिया हो आपने या आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हों किसी भी पद के लिए, जो भी व्यापम के द्वारा जो परीक्षाएँ कराई जाती हैं और पात्रता परीक्षा अभी फ़िलहाल की स्थिति में वर्ग एक और वर्ग दो की जो कि होनी है, उसके लिए टेस्ट सीरीज आपकी अवेलेबल है MP Pariksha ऐप पर। MP Pariksha ऐप जो है आपको व्यापम MPPEB जिसे हम बोलते हैं, एमपी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड, इसकी जो 2018 की परीक्षाएँ हैं उसकी तैयारी के लिए यहाँ पर टेस्ट सीरीज अवेलेबल करा दी गई हैं, तो उनको आप लोग यहाँ पर परचेज़ कर सकते हैं। नीचे मैंने आपको लिंक दे दी है डिस्क्रिप्शन में, जहाँ से सीधे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं इस ऐप को, और आप हमारे कोड GURLABH50 का यूज़ करके आप लोग यहाँ पर 50% का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, पूरी जो न्यूज़ आज की है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो न्यूज़ निकल के आ रही है ये ग्रुप 4 की न्यूज़ यहाँ पर है, समूह 4 की, और क्या इससे संबंधित न्यूज़ निकल के आ रही है। यहाँ पर व्यापम के अधिकारी का भी यहाँ पर बयान आया है, जिसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि क्या कहा है। व्यापम के नियंत्रक महोदय का बयान आया है, इसके अतिरिक्त मुख्य निर्वाचन आयुक्त जी का भी बयान यहाँ पर आया है, तो उन्होंने क्या कहा है इस संबंध में, रिजल्ट से संबंधित, तो वो भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो पूरी न्यूज़ हम लोग देखेंगे, इसलिए आप लोग बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो न्यूज़ निकल के आ रही है पीईबी ग्रुप 4 की परीक्षा से रिलेटेड न्यूज़ निकल के आ रही है। कहा यह जा रहा है कि आचार संहिता की आड़ ली 3 माह बाद भी रिजल्ट घोषित नहीं हुआ है। देखिए, यहाँ पर हम बात करें कि जुलाई में हुई थी ये परीक्षा, 15 सितंबर तक इसका रिजल्ट घोषित हो जाना था, यानी कि ये परीक्षा जो जुलाई में आयोजित की गई थी और 15 सितंबर तक इसका रिजल्ट जारी हो जाना था, जो कि अभी तक नहीं हुआ है। और कंप्यूटर ऑपरेटर के 2714 पदों पर 1,80,000 बेरोजगार यहाँ पर आवेदक थे। तो अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि क्या पूरी न्यूज़ है। ये देखिए, समय पर रिजल्ट जारी करने के पीईबी के दावे की एक बार फिर से पोल खुल गई है। ग्रुप 4 एग्जाम के नतीजे 1.5 महीने में घोषित करने का दावा किया गया था। 3 महीने बाद भी जिम्मेदार ये बताने को तैयार नहीं है कि आखिर मेरिट लिस्ट कब आएगी। पीईबी की स्लेट लतीफ़ी से प्रदेश के 1,80,000 प्रतिभागी परेशान हैं। देख लेते हैं यहाँ पर पूरी न्यूज़ क्या है। ये देखिएगा, पीईबी ने 28 से 31 जुलाई तक प्रदेश भर में ग्रुप 4 की परीक्षा आयोजित की थी। इसके लिए 22 जून से 6 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन मंगाए गए थे। 11 जुलाई तक आवेदन में संशोधन किया जा सका। पहले ये परीक्षा 2 दिन ही होना थी, लेकिन आवेदकों की संख्या अधिक होने से 4 दिन तक चली। इसमें इंदौर, भोपाल, उज्जैन, ग्वालियर सहित 1,80,000 से अधिक बेरोजगारों ने हिस्सा लिया।
पहले ही दिन रिकॉर्ड पचास हजार युवाओं ने भाग्य आजमाया। परीक्षा दो शिफ्ट में संपन्न कराई गई। प्रथम शिफ्ट सुबह नौ बजे से ग्यारह बजे एवं द्वितीय शिफ्ट की परीक्षा दोपहर दो बजे से चार बजे तक चली। आवेदक सहायक ग्रेड थ्री स्टेनोग्राफर एवं डाटा एंट्री ऑपरेटर के कुल 2714 पदों के लिए परीक्षा के नतीजों का लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम लोग देखें कि प्रतिभागी और उनके परिजन भी आस लगाए बैठे हुए हैं। पीईबी ने घोषणा की थी कि 15 सितंबर तक मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी, यानी कि 45 दिन में रिजल्ट घोषित करने का वादा किया था, लेकिन 100 दिन बाद भी रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। पीईबी के जिम्मेदार अधिकारी ये बताने की स्थिति में नहीं है कि नतीजे कब तक आएंगे। देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि पीईबी के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं आचार संहिता की आड़ ले रहे हैं, जबकि परीक्षा के परिणाम से आचार संहिता का कोई लेना देना नहीं है। एमपीपीएससी सहित अन्य परीक्षाओं के रिजल्ट आचार संहिता में ही आए हैं। दोस्तों एक सबसे महत्वपूर्ण जानकारी जो कुछ अनुमानों के अनु-, अनुसार यहाँ पर आ रही है और ये जो है जानकार बता रहे हैं यहाँ पर पीईबी के नतीजे लेकिन घोषित अभी नहीं हुए हैं। आंसर शीट और प्रतिभागियों की संख्या के अनुमान के आधार पर जानकार जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जनरल श्रेणी में पुरुष वर्ग का जो कट ऑफ मार्क्स रहेगा वो सबसे अधिक रहेगा, 82 से 84 तक जाएगा। महिला वर्ग का कट ऑफ रहेगा 80 से 82। ओबीसी का कट ऑफ अगर हम देखें तो 79 से 81 और 77 से 78 रहेगा ओबीसी का। ये ओबीसी महिला की हम बात कर रहे हैं। एससी की अगर हम बात करें तो 76 से 78 और महिला एससी की अगर हम बात करें तो 72 से 74 तथा एससी वर्ग का कट ऑफ 70, अ, आप देख सकते हैं यहाँ पर 70 से 72 और 64 से 66 मार्क्स रहने का अनुमान है। तो देखिए एससी और एसटी की हमने बात की यहाँ पर, तो ये अनुमान रहेगा यहाँ पर कट ऑफ का मैंने आपको बताया। तो आगे हम लोग देख लेते हैं कि और क्या इसमें अधिकारी बयान दे रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है, अ, के जे के एस भदौरिया जो हैं यहाँ पर, अ, एग्जाम कंट्रोलर पीईबी के, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि फ़िलहाल कुछ नहीं कह सकते। उन्होंने कहा है कि ग्रुप 4 परीक्षा का रिजल्ट कब तक आएगा फ़िलहाल कुछ नहीं कह सकते। वैसे हमारी तैयारी पूरी है। दरअसल आचार संहिता लगने से हर काम की चुनाव आयोग से परमिशन लेना पड़ती है। हमने आयोग से अनुमति मांगी है, जब वहाँ से जवाब आ जाएगा तो रिजल्ट जारी कर देंगे। ये कहना है जो भदौरिया जी हैं, नियंत्रक हैं पीईबी के। इसके अलावा जो उन्होंने यहाँ पर प्रस्ताव भेजा है मुख्य निर्वाचन अधिकारी बी एल कांताराव मध्य प्रदेश को, तो उनका भी यहाँ पर बयान देखिए निकल के आ रहा है। वो ये कह रहे हैं कि मामले का परीक्षण कर निर्णय लेंगे। उन्होंने कहा है कि ग्रुप 4 की परीक्षा के रिजल्ट को लेकर पीईबी ने हमें प्रस्ताव भेजा है, इसकी जानकारी वो निकलवा रहे हैं, जल्दी इसका परीक्षण कराएंगे। रिजल्ट जारी करने में कोई तकनीकी समस्या अगर नहीं होगी तो आयोग भी अनुमति दे देगा। इस बारे में संबंधित अधिकारियों से चर्चा की जाएगी। तो देखिए उन्होंने कहा है कि संबंधित अधिकारियों से चर्चा करके वो इस बारे में निर्णय दे देंगे, यानी कि अनुमति दे देगा निर्वाचन आयोग भी। तो देखिए, इसमें रिजल्ट से कोई लेना देना नहीं है, रिजल्ट तो घोषित हो सकता है, बट अभी नियुक्ति ज़रूर फिलहाल की स्थिति में चुनाव तक आपकी नहीं होगी, चुनाव के बाद ही नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होगी। रिजल्ट जारी करने में कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है, जारी कर सकता है पीईबी रिजल्ट, और काफ़ी सारे रिजल्ट इसमें जारी हुए भी हैं। तो आपको क्या लगता है कि पीईबी को ये चुनाव के समय रिजल्ट जारी कर देना चाहिए या ये उचित नहीं रहेगा? अपने जो सुझाव और अपने जो कमेंट्स हैं आप नीचे कर सकते हैं। नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या ये सही है या नहीं है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।